हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। आप लोगों के सामने खड़ी हुई है ब्रांड न्यू बजाज की पल्सर NS200। आप लोग कम मतलब कमेंट कर रहे थे कि कल मैंने ब्लैक वाले का रिव्यू किया, तो आप लोग काफ़ी ज़्यादा कमेंट कर रहे थे कि भाई जो वाइट वाली एनएस आती है उसका भी मतलब रिव्यू करो 200 सेगमेंट में। तो इस वीडियो में दोस्तों नई वाली एनएस के बारे में बात करेंगे और वाइट कलर मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो में दोस्तों इस बाइक के बारे में कंप्लीट बात कर लेंगे, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या नए चेंजेस है, सारी चीज़ें मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी बताऊं और वीडियो ज़्यादा लंबी ना करूं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। कंपनी ने इस बाइक का कितना प्राइस बढ़ाया है आपको मैं बताना चाहूँगा। पहले से अगर हम कंपैरिजन करें तो अराउंड आठ हज़ार रुपये के आसपास का जो प्राइस है वो इसका बढ़ चुका है। अभी आपको ex showroom price around one lakh forty seven thousand, एक लाख सैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है एक्स रूम प्राइस आपको देखने को मिलेगी। बात करें On Road Price के बारे में तो ये बाइक अब on road price around one lakh eighty thousand, एक लाख अस्सी हज़ार से एक लाख बयासी हज़ार रुपये के आसपास की आपको On Road Price देखने को मिल रही है। तो देखा जाए तो ज़्यादा प्राइस नहीं बढ़ाया गया, बट हाँ प्राइस तो बढ़ाया गया है। चलिए अब आ जाते हैं इसके रिव्यू में। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट के बारे में। फ्रंट में दोस्तों आप लोगों को बाइक में पहले की तरह जो है हेलोजन लाइट देखने को मिलता है। कंपनी ने फिलहाल एलईडी लाइट नहीं दी है, मैं आपको पास मार के दिखाता हूँ। You can see halogen जो लाइट है वो आपको बाइक में मिल रहा है। एंड यहाँ पे आपको बाइक में जो है पैलेट लैम्प भी देखने को मिलती है। टर्न सिग्नल लैम्प भी यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं, वो भी आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिलेगा। बात कर लें इसमें अब चेंजेस भी है और सस्पेंशन के बारे में। पहले तक बाइक में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आते थे, बट फाइनली अब आपको बाइक में USD यानी कि अपसाइड डाउन जो सस्पेंशन है वो आपको बाइक में मिल रहे हैं, जो कि थर्टी वन एम एम के सस्पेंशन है। ब्रेकिंग में आपको बाइक में लास्ट टाइम तक single channel anti lock braking system आती थी, बट फाइनली अब बाइक में आपको dual channel anti lock braking system देखने को मिल रहा है। तो ये भी एक जो अपडेट है इस बाइक में लाया गया, तो जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और ये प्लेट भी चेंज कर दी गई है, ये 300 सौ mm की प्लेट है, ये N two fifty N one sixty वाली प्लेट है। पहले भी एन एस में हालांकि तीन सौ एम एम की आती थी, बट इसमें आपको ये चेंज देखने को ज़रूर मिलता है। टायर साइज में फ्रंट में आपको हंड्रेड एटी की जो टायर है इसमें देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों NS200 में one double nine point five C C का liquid cool four stroke S O C four valve जो इंजन है वो आपको NS200 में देखने को मिल जाता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, NS200 maximum power में 24.5 की PS power generate करती है एंड 18.7 को जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको NS200 में देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं बाइक में आपको पावर एंड जो टॉर्क है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिलती है। पुरानी बाइक से कंपेरिजन करें तो बाइक में पावर की कोई कमी नहीं है। इसमें आपको कूलिंग सिस्टम में लिक्विड कूल इंजन मिलता है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं काफ़ी बड़ी सी जो रेडिएटर है वो यूज़ की गई है इस बाइक में। ये बाइक का रेडिएटर है, ठीक है। लिक्विड कूल इंजन आपको बाइक में मिलता है।
साथ में बाइक में आपको छः गियर देखने को मिलेंगे। बाइक एफआई के साथ में आती है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। इसमें आपको बी एस सिक्स के साथ में O B T two sensor भी मिल जाता है। साथ में आपको बाइक में D T S I triple spark plug जो टेक्नोलॉजी है वो आपको बाइक में मिलती है। एक मुझे छोटी सी कमी लगी कि बाइक में कंपनी ने स्लीपर क्लच नहीं दिया। स्लीपर क्लच अगर दे देते तो ये और भी बेहतर हो जाती। तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। इंजन में फ़िलहाल कंपनी ने कोई अपडेट नहीं किया है। बात कर लें इसके माइलेज प्लस परफॉर्मेंस के बारे में। माइलेज में आपको ये बाइक अराउंड 35 के आसपास का जो माइलेज है इजीली आपको निकाल कर दे देती है। जीरो टू हंड्रेड में लगभग इसे 10 सेकेंड के आसपास के लगते हैं। Top speed around 140 kilometre per hour के आसपास की देखने को मिल जाएगी। अब आ जाते हैं इसके रियर की तरफ में। रियर में बाइक में आपको 230 mm की जो डिस्प्ले है वो देखने को मिलती है। रियर में बाइक में आपको 130 70 के टायर साइज़ मिलते हैं। पहले की तरह टायर में भी कोई चेंज नहीं है। रियर में आपको बाइक में नाइट्रो मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे, which is very nice suspension. काफ़ी आप कंफर्टेबल राइड कर सकते हो। यहाँ पे आपको एन एस टू हंड्रेड की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। और ये जो ग्राफिक देख रहे हैं ये पूरा नया ग्राफिक है। पुरानी वाले से कंपैरिजन करते तो पूरा नया ग्राफिक। हालांकि मैं एक वीडियो ज़रूर डालूंगा old N S two hundred versus new N S two hundred, उसमें आपको और भी अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। बात कर लें इस बाइक की टेल लाइट के बारे में, तो टेल लाइट में बाइक में आपको एलईडी जो टेल लाइट है वो देखने को मिलती है। तो यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है, वो भी आपको पहले की तरह मिल जाता है। चलिए बात करते हैं स्पीडोमीटर के बारे में। सबसे पहले आप की देख लीजिए, कुछ इस टाइप की की एन एस में आती है। स्पीडोमीटर में दोस्तों बाइक में आप लोगों को एनालॉग विद डिजिटल मीटर देखने को मिलता है, जो कि सेम पहले की तरह है। दो चेंजेस किए हैं, एक आपको बाइक में अब गियर इंडिकेटर मिल जाता है जो पहले नहीं मिलता था, और बाइक में आपको एवरेज फ्यूल इकोनॉमिक जो इंडिकेटर है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, मतलब कि बाइक कितना माइलेज दे रही है वो भी आपको बाइक में मिलेगा। तो ये भी एक चीज़ आपको बाइक में मिल जाती है। बाकी सारी चीज़ें वही सेम है, battery indicator, fuel indicator, tachometer, clock, speedometer, low oil indicator, distance to empty indicator जो है वो फिलहाल कंपनी ने नहीं डाली है। दो स्विचेस मिलते हैं जिससे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हो। स्विचेस में pass switch, low beam, high beam, turn signal lamp, horn, engine kill switch, self का स्विच आपको बाइक में मिल जाता है। बस जनरली जो अपडेट किया गया वो किया गया डुअल चैनल एबीएस में, USD fork suspension में, नया ग्राफिक है, नई प्लेट है और गियर इंडिकेटर आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। तो ये सारे कुछ अपडेट आपको बाइक में किए गए हैं। बाकी आपको दोस्तों नई वाली एन एस टू हंड्रेड कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी एन एस टू हंड्रेड लवर्स तो ऑब्वियस सी बात है, वो टू हंड्रेड लवर जो है वो किसी और बाइक में जाती नहीं है, उनको एन एस बहुत ज़्यादा पसंद और अपडेट आ गई तो ऑब्वियस सी बात आप और भी ज़्यादा पसंद करेंगे। सो उम्मीद करते हैं आपकी छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।